तो दोस्तों आज है तेरह नवंबर 2022 और आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए Eureka Industries Ltd का कंप्लीट शेयर एनालाइज। और इस कंपनी के ऊपर खासकर वीडियो बनाने के लिए हमें प्रमोद जी ने कमेंट किया था, ठीक है। सो अगर आपका भी कोई क्वेरीज है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से वीडियो बना सकें। और अगर दोस्तों आप भी इस कंपनी के बारे में कंप्लीट जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होने वाला है। आप इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखते रहिए बिना स्किप किए हुए। इस वीडियो में दोस्तों सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे बारीकी से हर एक चीज़ को, और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस वक्त इस कंपनी पे निवेश करना चाहिए कि नहीं। दोस्तों वीडियो की शुरुआत में हम इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट पर भी एक नज़र डालेंगे। और अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा ग्रो की तरफ से, जिसका आप चाहे तो शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो ये है इस कंपनी का सितंबर 2022 का क्वार्टरली रिजल्ट, ठीक है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा कुछ अपडेट नहीं है। यहाँ पे देख सकते हो नेट इनकम में कंपनी प्रॉफिट में है 2000% के आसपास। अर्निंग पर शेयर में भी कंपनी को प्रॉफिट हुआ है लगभग 2000% के आसपास। यहाँ पे ऑपरेटिंग इनकम में I think कुछ टेक्निकल इशू है, यहाँ पे 10,000% के आसपास कंपनी इस साल में प्रॉफिट में दिखा रहा है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले इस कंपनी का फंडामेंटल को समझते हैं। तो बेसिकली ये कंपनी जो है ये टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ का एक स्टॉक है। इस कंपनी का टोटल मार्केट कैप देख सकते हो लगभग 32 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप, बहुत ही कम है मार्केट कैप, एक पेनी स्टॉक है ये। Thirty six point five rupees, साढ़े छत्तीस रुपये का इसका share price हो चुका है। इसका share price अभी ऑल टाइम हाई पे है। और लोएस्ट प्राइस देखा जाए तो इस साल में इस कंपनी का लोएस्ट प्राइस रहा लगभग दो रुपया चौवालीस पैसा। प्राइस अर्निंग रेशियो का नंबर्स बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा है, लेकिन प्राइस अर्निंग रेशियो का नंबर थोड़ा सा बढ़ चुका है, हाई हो चुका है। वैल्यूएशन थोड़ा सा महंगा हो चुका है, बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन आप प्राइस अर्निंग रेशियो के मुताबिक अगर चलते हैं तो आपका इस कंपनी पे निवेश करने का सही समय आ चुका है। बस आपको क्या करना है, वीडियो को अंत तक देखते रहना है पूरी जानकारी के लिए। यहाँ पे देख सकते हो कंपनी का बुक वैल्यू दो रुपया सत्तर पैसे का है। ये कंपनी आपको डिविडेंड नहीं देता है। इसका return on capital employed zero है, रिटर्न ऑन इक्विटी भी जीरो है। तो फंडामेंटल यहीं से लग रहा है फंडामेंटल बहुत ही ख़राब है इस कंपनी का। फेस वैल्यू देखेंगे दस रुपये का है फेस वैल्यू। तो चलिए जान लेते हैं और क्या क्या है इस कंपनी का। यहाँ पे आप देख सकते हो stock is trading at thirteen point zero, thirteen point six times इस बुक वैल्यू। बुक वैल्यू का नंबर्स बढ़ चुका है, ये एक पहला नेगेटिव पॉइंट है। दूसरा नेगेटिव पॉइंट है, आप देख सकते हो यहाँ पे प्रोमोटर्स का होल्डिंग कितना दिखा रहा है, सेवनटीन परसेंट के आसपास, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ होल्डिंग कितना है इस वक्त इस कंपनी का। <coughs> सॉरी, यहाँ पे आप रिटर्न ऑन इक्विटी देख सकते हो, बीते तीन सालों के मुकाबले में zero point twenty five percent जो भी जो कि नेगेटिव पे जा चुका है, ठीक है। तो इक्विटी में भी ना के बराबर रिटर्न दिया है इस कंपनी ने। मैं आपको इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट दिखा देता हूँ सितंबर 2022 का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मार्च 2022 में कंपनी का एक्सपेंस हुआ था zero point twenty four, four crore, sale कितना हुआ था जीरो। यहाँ पे जून 2022 के क्वार्टर में 0.96 करोड़ का कंपनी का एक्सपेंस हुआ था, सेल कितना हुआ जीरो। तो कंपनी जीरो पे अपना बिजनेस कर रहा है इतने साल से, तो ये कंपनी का जो इतना एक्सपेंस जा चुका है quarter and quarter, year on year, तो एक पैसा कहाँ से कवर करता है, ठीक है, ये थोड़ा सा सोचने वाली बात है। फाइनली इस क्वार्टर में देखेंगे सितंबर 2022 के क्वार्टर में तो three point zero four, अ, परसे-, अ, करोड़ जो है कंपनी का एक्सपेंस हुआ है और 3.78 करोड़ कंपनी का सेल हुआ है। इस क्वार्टर में देख सकते हो कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट में 0.74 करोड़, यहाँ पे देख सकते हो लगातार इससे पहले क्वार्टर्स में सभी पे कंपनी लॉस पे बिजनेस किया, इतने साल से इतने क्वार्टर कंपनी का लॉस हुआ है। इस क्वार्टर में देख सकते हो कंपनी को कितना प्रॉफिट हुआ है 0.54 करोड़, और ये प्रॉफिट कहाँ से हुआ कंपनी को, मेन बिजनेस से ही थोड़ा बहुत हुआ है। मैं आपको इस कंपनी का ईयर ऑन ईयर दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो 2011 से लेके 12-13 कितना एक्सपेंस जा रहा है, लगातार एक्सपेंस जा रहा है, लेकिन सेल कितना हो रहा है एकदम जीरो, एक रुपये का कंपनी को सेल नहीं हुआ है। मतलब 10 साल से कंपनी देखेंगे तो 10 साल से कंपनी जो है एक रुपया प्रॉफिट नहीं कमाया, तो वो पैसा कहाँ से कवर करेगा? आपको ये दिमाग लगाना है, वो पैसा पब्लिक का पैसे से कवर करने वाला है ये बहुत जल्द। यहाँ पे आप देख सकते हो इस साल में कंपनी का एक्सपेंस हुआ है चार सौ, अ, फोर पॉइंट ट्वेंटी फोर करोड़ का और सेल कितना हुआ है थ्री पॉइंट सेवेंटी एट करोड़ का। तो कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट में ही लॉस पे है 0.46 करोड़ का। कंपनी का यहाँ पे अदर्स बिजनेस जो है थोड़ा बहुत यहाँ पे देख सकते हो, अदर्स बिजनेस के कारण थोड़ा बहुत कंपनी को प्रॉफिट ज़रूर हुआ है। इस साल में कंपनी जो है प्रॉफिट में है 0.75 करोड़ का। इससे पहले देखेंगे तो लगातार 2011 से कंपनी लॉस पे अपना बिजनेस कर रहा है, तो इस कंपनी का फंडामेंटल कुछ बचा नहीं है, एकदम थर्ड क्लास फंडामेंटल है कंपनी का, मतलब एकदम जुआ खेलने बराबर है इस कंपनी को अगर मेरे POINT OF VIEW से अगर इस कंपनी पे निवेश किया जाए। यहाँ पे सेल्स ग्रोथ देख सकते हो zero zero, compounding profit growth zero zero, C A G R एकदम zero zero, return on equity 10 साल के मुकाबले में देखेंगे तो 1% का है, बाकी सब जीरो जीरो। तो ऐसे कंपनी पे आप निवेश करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी का जो लाइबिलिटीज़ है nine point, अ, zero eight crore का कंपनी के पास इस वक्त लाइबिलिटीज़ है और एसेट है, यहाँ पे देख सकते हो। हालांकि लाइबिलिटीज़ और एसेट कम था, धीरे धीरे बढ़ाया है कंपनी ने, बट सिर्फ लाइबिलिटीज़ और एसेट से काम नहीं चलता कंपनी का, कंपनी को प्रॉफिट भी होना चाहिए। यहाँ पे कंपनी के पास कैश फ्लो में नेगेटिव पे 0.02 करोड़ का। मैं आपको इस कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखा देता हूँ, आप यहाँ पे चौंक जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सितंबर के क्वार्टर में कंपनी के पास कितना होल्डिंग है, जीरो, एक पैसे का होल्डिंग नहीं है प्रोमोटर्स के पास। डोमेस्टिक इन्वेस्टर के पास कितना है, 13.60। ये प्रोमोटर्स जो है ये पूरा स्टेक पब्लिक को बेच के कंपनी से एग्जिट हो चुका है। तो यहाँ पे पूरा का पूरा पैसा किस, किसका हो गया है, लगभग पब्लिक का पूरा का पूरा। ये 13.60% सिर्फ, अ, डोमेस्टिक इन्वेस्टर का होल्डिंग है। तो ओवरऑल कंपनी का होल्डिंग, अ, होल्ड, होल्डिंग से लेके कंपनी का जो प-, फंडामेंटल है एकदम वीक है। इस फंडामेंटल के मुताबिक अगर आप फंडामेंटल देख के निवेश करना चाहते हो तो इस कंपनी पे आपको बिल्कुल भी निवेश नहीं करना चाहिए। फंडामेंटल बहुत ही ख़राब है इस कंपनी का। अभी चलते हैं इस कंपनी का थोड़ा बहुत चार्ट पैटर्न को एनालाइज कर लेते हैं। तो मैंने गूगल पे इस कंपनी का जो है चार्ट पैटर्न देखा तो वहाँ पे गूगल पे कंपनी का दो साल का ही रिकॉर्ड है, बाकी वहाँ पे है ही नहीं। तो इसके लिए यहाँ पे दस साल का रिकॉर्ड है कंपनी के पास। यहाँ पे इस वक्त इसका share price जो है छत्तीस रुपया हो चुका है। और इस कंपनी को लेके जो वादे किया जा रहा है, जो झूठा न्यूज़ फैलाया जा रहा है, यूट्यूब में जो वीडियोस बना बना के रिटेल इन्वेस्टर को फंसाया जा रहा है, उसका यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं आपको इस कंपनी का max to max chart pattern दिखा देता हूँ। ठीक है, मैक्स टू मैक्स में कितना अठारह परसेंट का रिटर्न, ठीक है, कोई बात नहीं। 2011 में इसका share price कितना तीन रुपया साढ़े तीन रुपये का हुआ करता था। 2011 से लेके 2021 तक, मतलब 10 साल से कंपनी एकदम कंसोलिडेट पे अपना बिजनेस किया, एक रुपये का कंपनी को प्रॉफिट नहीं हुआ। बट यहाँ पे अचानक जो है कंपनी को बूस्ट आ गया। तो ये पंप एंड डंप कराया जा रहा है। इस कंपनी पे बिल्कुल भी निवेश करने का नहीं है। अगर आप एक स्मार्ट इन्वेस्टर है तो आप ऐसे कंपनी से दूर रहेंगे। यहाँ पे पंप एंड डंप का स्कीम चल रहा है। यहाँ पे प्रो यहाँ पे जो जो है रिटेल इन्वेस्टर को फंसाया जा रहा है, ऐसा रिटर्न दिखा दिखा के यहाँ पे निवेश करवाएगा और फिर यहाँ से कुछ कुछ ना कुछ गड़बड़ करके एग्जिट हो जाएगा, फिर पब्लिक यहाँ पे फंसने वाले हैं। ठीक है, तो ये थी हमारा इस कंपनी को लेके POINT OF VIEW. ये कोई BUY OR SALE का recommend नहीं है, सिर्फ हम जानकारी देते हैं, एजुकेशन पर्पज़ से हमने ये वीडियो बनाया है। और आपको हमारी जानकारी कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। और अगर आपके पास TRADING करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है और आप फ्री में अपना TRADING अकाउंट ओपन करके साथ में सौ रुपया भी अर्न करना चाहते हो तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक को ज़रूर चेक कर लेना। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारी वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत DHANYAWAD.